अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं अपने किसी सब्सक्राइबर की जो है डिमांड वो पूरी कर रहा हूँ। वो इसलिए क्योंकि देखिए उन्होंने जो बोला है कि gown बना के बताओ, तो मैं gown पूरा नहीं बना रहा। मैं सिर्फ उनकी एक डिमांड ये पूरी कर रहा हूँ कि उन्होंने बोला है कि बिना जोड़ के जो हम umbrella ghera नीचे बनाते हैं वो 36 इंच कमर का आप बिना जोड़ के किस तरीके से काटेंगे वो बताइए और कितना कपड़ा लगेगा, क्योंकि अभी फ़िलहाल मेरे पास कपड़ा वो नहीं है, क्योंकि कपड़ा इसके लिए जो चाहिए होता है वो छप्पन इंच अर्ज या साठ इंच अर्ज वाला होता है, जिसमें कि आपका बिना जोड़ के निकलता है, तो वो एकदम अच्छी तरीके से बनता है आपका। क्योंकि अभी वो नहीं है, हो सकता है कि मैं लेके आऊँ उसको कपड़े को, तो आपको मैं वो भी बता दूँ। तो फ़िलहाल मैं अभी आपकी एक ये रिक्वेस्ट पूरी कर रहा हूँ, जो कि आपने बोला है कि छत्तीस इंच कमर बिना जोड़ के किस तरीके से काटेंगे और कितना नाप लेके किस तरीके से कटिंग होती है वो मैं आपको बताऊंगा। तो इसको सीखने के लिए वीडियो को आप एंड तक देखें, और अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और दोस्तों अगर आप मुझसे मेरे पैटर्न ख़रीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब करते हैं हम वीडियो को शुरू। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैंने सिर्फ इस पर एक नाप लिखा है छत्तीस और आगे बना दिया है के मतलब कमर, ठीक है। तो यही मैंने एक नाप लिखा है। इसके लिए कपड़ा जो है मैंने ये तकरीबन एक मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है, क्योंकि जितना इसका अर्ज है मैंने इसका डबल लिया है ये, क्योंकि सिर्फ ये सिर्फ बताने के लिए, ये देखिए इस तरीके से कि आपको सिर्फ समझाना है मैंने, तो इसलिए मैंने ये कपड़ा लिया है। कितना कपड़ा है ये भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि देखिए अभी मेरे पास बड़ी अर्ज का कपड़ा नहीं है, क्योंकि बिना जोड़ वाले में जो है हम बिना, ये देखिए एक बारह के करीब कपड़ा है इस तरीके से। तो बिना जोड़ वाले में बड़ी अर्ज जो आता है, जैसे टापटा वगैरह हो गया, उनका अर्ज छप्पन इंच के करीब होता है, और रियोन में मिलता है उसका भी आपको साठ इंच के करीब पना मिल जाता है, साठ बासठ, वो कई ऐसे आते हैं जिसमें कि इस तरीके से मिलता है। तो देखिए इसको हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो है इस कोने से इस कोने को इस तरीके से मिलाएंगे, देखिए ऐसे। और आज मैं आपको एक चीज़ ये बता दूंगा कि आपको किस तरीके से ये कमर की ये कटिंग करनी है और कितनी करना चाहिए पहले, वो भी मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम लोग जो है कटिंग करते हैं तो एकदम परफेक्ट तरीके से हम नाप के कटिंग करते हैं कि हमें इतनी चाहिए, तो हम उस तरीके से कर लेते हैं। तो देखिए जैसे इसको मैंने इस तरीके से कर लिया, ये कोने मिला लिए। अब एक कोना मैं इस तरीके से ये कर दूंगा, ये देखिए। तो ये कपड़ा मेरे पास इतना नहीं है, बड़ी अर्ज का होता तो ये अगर साठ इंच का अर्ज होगा तो अच्छी खासी आपकी gown की लेंथ आ जाएगी। तो देखिए ये चीज़, जैसे कि अब हम इसको इस तरीके से रख लेते हैं ताकि आपको समझाने में हमें बिल्कुल आसानी रहे।
देखिए ये हमारा बयालीस इंच अर्ज का कपड़ा है। तो देखिए जब ये हमारा ये इधर भी जोड़ नहीं है और इधर भी जोड़ नहीं है और इधर भी जोड़ नहीं है, तो ये चारों तरफ एकदम बिल्कुल बंद हो गया, कोई सिलाई नहीं लगानी है। तो देखिए छत्तीस इंच जब आपको कमर तैयार रखनी है तो आपको ये गुलाई यहाँ से निशान लगाना है पाँच इंच, इस तरीके से पाँच इंच इधर निशान लगाएंगे और पाँच इंच का एक निशान इस साइड से लगाएंगे, ठीक है, और पाँच इंच का एक निशान इस साइड से लगाएंगे। मैंने ये पिछले आपको बताया था, मगर जब आप मेरे मुझसे रिक्वेस्ट करिए तो मैं सिर्फ यही चीज़ आपको समझाने के लिए, क्योंकि देखिए हमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि हमें लेके चलना पड़ता है। तो देखिए जैसे कि अब हमने ये निशान लगाया, अब ये हमने लगाया है पाँच इंच, तो ये सिर्फ खाली छत्तीस इंच कमर के ऊपर है। अब ये देखिए जब इसको इस तरीके से नापेंगे ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ऐसे, ये देखिए ऐसे करके जब नापेंगे तो ये आ रहा है हमारा सवा आठ इंच। तो सवा आठ का हमारा ये जब एक साइड से आ रहा है तो हमारा ये चौथाई में आ जाएगा आपका तैंतीस इंच, क्योंकि आठ और आठ सोलह और सोलह बत्तीस और ये सवा हमारा ये हो गया, तो ये हमारा तैंतीस इंच हो जाएगा। तो पाँच इंच हम इस तरीके से काटेंगे क्योंकि देखिए कपड़ा हमारे पास में ये खींचने वाला है, ठीक है। अभी देखिए मैं इसको काट के ही दिखाऊंगा इस तरीके से, देखिए, क्योंकि काटने के बाद में ये कपड़ा बढ़ता है। ये देखिए नापने पे ये हमारा आ रहा है तैंतीस इंच। अब हमने जब ये काट लिया, अब काटने के बाद में जब इसको देखिए ऐसे करके नापेंगे, ये देखिए ये थोड़ा कपड़ा हमारा यहाँ से फैल जाता है, ये देखिए, तो ये इस तरीके से ये आपका आ गया नौ इंच, तो नौ चौक छत्तीस इंच। देखिए अब मैं इसको इस तरीके से खोल देता हूँ, ये देखिए कोई जोड़ नहीं है इसके अंदर। इस तरीके से हल्का सा इसको छोटा काट के चलें, क्योंकि अगर आपने छोटा काट दिया है तो बढ़ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको हल्का सा बढ़ा सकते हैं। अगर आपने ये पहले ही बड़ा काट दिया फिर आपको यहाँ पे सिलाई लगाना पड़ेगी, फिर वो जोड़ आ जाएगा। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पे देखिए इस तरीके से रखेंगे ये, ये देखिए ये बिल्कुल अट्ठारह इंच आ रहा है, तो अठारह दूनी छत्तीस इंच, ये इस तरीके से भी आप नापेंगे तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से आएगा। ये देखिए तो इस तरीके से जो इसके बीच की गोलाई है वो आपको पाँच इंच काटनी है, तो ये आपका बिल्कुल छत्तीस इंच तैयार आ जाएगा। अब देखिए हम इसको इस तरीके से किसी भी उसमें यूज कर लेंगे ऐसे करके, ये हमारा ये पीस बन जाएगा ऐसे करके कि इसमें क्योंकि ये gown वैसा नहीं बन सकता कि जो आपको चाहिए, क्योंकि इसमें देखिए इस अर्ज में जो है, अब यहाँ से देखिए ये कपड़े की लंबाई है हमारी सत्रह इंच, अगर इसमें हम चोली लगा देते हैं पंद्रह इंच की तो ये हमारी लंबाई कुल आ रही है बत्तीस इंच, ठीक है। तो ये हमारी इकतालीस बयालीस इंच अर्ज में आ रही है, और यही अर्ज अगर हमारी साठ इंच हो जाती है तो यहाँ पे हमारा अट्ठारह इंच और बढ़ जाएगा। जो बयालीस ही आ रहा है इसमें अगर साठ इंच और साठ इंच का अर्ज होगा तो इसमें अट्ठारह हमारा बढ़ जाएगा। तो अगर अट्ठारह इंच और बढ़ेगा तो ये हमारा बत्तीस और अट्ठारह, तो ये हमारा पहुंच जाएगा पचास इंच से ज़्यादा तकरीबन, ठीक है। तो इस तरीके से अर्ज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके पास में कपड़ा कौन सी अर्ज का है और कौन सी अर्ज का नहीं है। अगर बिना जोड़ का अगर आप ये घेरा बनाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको ये ज़रूर करना पड़ेगा कि बड़ी अर्ज का ही कपड़ा लेना पड़ेगा, क्योंकि बड़ी अर्ज का अगर कपड़ा नहीं लेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों, इसको मैंने देखिए इस तरीके से ये बिछा दिया है, क्योंकि देखिए ये चीज़ें जो कटती हैं तो इसके लिए हमें जड़ा जगह जो है ना थोड़ी खुली चाहिए होती है, क्योंकि अगर छोटी जगह पे ये चीज़ नहीं कटती है, क्योंकि देखिए इसका अर्ज कम है, फिर भी ये देखिए इतनी जगह इसने घेरी है। ये देखिए इसकी अर्ज मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए ऐसे करके इस तरीके से। तो इसकी अर्ज इतनी है, अगर यही चीज़ साठ इंच वाली अर्ज होगी तो ये पूरा कमरा इस तरीके से ये घेर लेगा। तो इसको इस तरीके से देखिए कटिंग करते हैं। अब ये देखिए इसमें कहीं पे जोड़ नहीं है, ना तो इस साइड में, ना यहाँ पे, ना यहाँ पे, ना यहाँ पे। तो इस तरीके से आप अपना ये छत्तीस साइज़ में जो मैंने आपको बताया है इस तरीके से आप कटिंग कर सकते हैं। कपड़ा आपको वही है जो बड़ी अर्ज मैंने बताई है आपको, साठ पैंसठ जितनी बड़ी अर्ज होगी उतना अच्छा gown बनेगा आपका। तो आप उस कपड़े का यूज करें। ये सिर्फ मैंने आपकी कमर में जो ये चीज़ चाहिए कि कितनी कटिंग करनी है वो मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और आपको कोई चीज़ और सीखनी है आप मुझे बताएं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके कमेंट पढ़ता भी हूं मैं, और कोशिश करूंगा कि आपने जो मुझसे पूछा है वो मैं बना के दूं आपको, क्योंकि देखिए हम पूरी डिमांड, डिमांड जितनी भी होती है हम उसको पूरा करने की पूरी कोशिश करते हैं। कोई बाई चांस होता है कि कभी भी देखिए हर चीज़ पूरी नहीं होती है, ज़्यादातर मैं कोशिश करता हूँ कि मैं पूरी कर दूँ, कोई चांस होता है ऐसा कि जिसमें कि हम नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना छत्तीस साइज कमर का बिना जोड़ के घेरा काट सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।